आइए चलिए, करंट जीके के अंदर आज अपने tennis के बारे में बात करेंगे। आप जानते हो tennis काफ़ी महत्वपूर्ण है और tennis के लिए ये आपको ध्यान रखना है, इसका जो बैकग्राउंड है इसका पता होना चाहिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं इसको। पेज के बीच में लिखो tennis, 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 ठीक है। इधर थोड़ी जगह छोड़ना। और जैसे क्रिकेट का जो जनक होता है इंग्लैंड, उसी तरीके से tennis का जनक होता है फ्रांस। फ्रांस, इधर जगह छोड़नी है, ध्यान रखना, ठीक। देखिए एक ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट होते हैं, ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट होते हैं, तो ग्रैंड स्लैम टूर्नामेंट बोलते हैं। ये चार होते हैं, ठीक है ना, एक साल में चार होते हैं वो। आपको चारों का नाम पता होना चाहिए। एक होता है ऑस्ट्रेलियाई ओपन tennis टूर्नामेंट, ऑस्ट्रेलियाई ओपन tennis टूर्नामेंट। दूसरा होता है French open tennis tournament, French open tennis tournament. Specially आपको ये बात ध्यान रखनी है, ये जो फ्रेंच ओपन tennis टूर्नामेंट है इसका रोलैंड गैरोस भी बोलते हैं इसको, ये इसका अन्य नाम है। निम्न में से किस tennis टूर्नामेंट को रोलैंड गैरो के नाम से जाना जाता है? फ्रेंच ओपन tennis, ध्यान रखना। इधर जो है ये है विंबलडन ओपन tennis टूर्नामेंट, यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट। ये ध्यान रखना, ये क्रम है, है ना, ये क्रम से है, ये प्रति वर्ष होते हैं एक साल में, ये क्रम से है। क्रम पूछा गया है, अभी याद रहता है, बाद में भूल जाते हैं। सबसे पहली बात ये आती है, ये कहाँ पर होते हैं? ये होते हैं मेलबर्न में, ऑस्ट्रेलिया में पड़ता है। ये जो होते हैं पेरिस के अंदर, ये फ्रांस की राजधानी है, आप जानते हो। अब देखो इसका भी यूएस है, इसको भी आप पहचान जाओगे, ये न्यूयॉर्क में होते हैं, लेकिन विमल्डन को नहीं पहचान पाओगे। इस कारण से आपके एग्जामिनर ने ये पूछा है कि विमल्डन ओपन टेनिस टूर्नामेंट कहाँ होता है? ये होता है लंदन के अंदर, ये ध्यान रखना। एक इसका मैदान पूछ लेते हैं, जिसमें एक मैं आपको होमवर्क के रूप में दूंगा, या आगे जब होंगे तब आपको बताऊंगा मैं। तीन बता देता हूं। इसका मैदान जो होता है ये होता है हार्ड आउटडोर, हार्ड आउटडोर। इससे पहले ग्रास होता था, ये 88 से है, 1988 से, ठीक है ना। इससे पहले जो था ये आपका ग्रास था, वो जानने की आवश्यकता नहीं। और ये जो फ्रेंच ओपन देख रहे हो ये होता है क्ले, क्ले, क्ले कोर्ट कह सकते हो आप इसको। ए, जैसे बोलते हैं ना, राफे, एक बार कहा गया था राफेल नडाल को लाल बजरी का बादशाह, ठीक है ना, क्ले कोर्ट, इसको लाल बजरी कह सकते हैं, क्ले कोर्ट। और ये जो विमल्डन है ये जो ग्रास होता है उस पर, जो नॉर्मल ग्रास होती है इस पर। ये आपका होमवर्क है, इसको आप करोगे।
चलो अब मेरी बात को ध्यान से सुनो। देखो होता क्या है, इसमें पांच प्रतियोगिताएं होती है, ठीक है ना। पांच प्रतियोगिताएं इसमें कैसे होती है, ठीक है ना, सारा नहीं पढ़ना आपने। इसमें जो पांच प्रतियोगिताएं होती है वो एक तो होती है सिंगल, ठीक है ना, सिंगल। ये जो सिंगल होती है इसमें दो आती है, एक तो मेन टू मेन और फीमेल टू फीमेल, ठीक है, पुरुष एकल महिला एकल, इसको बोलते हैं। एक तरफ एक महिला, एक तरफ एक महिला, एक तरफ एक पुरुष, एक तरफ एक पुरुष, ये दो हो गए, ठीक। एक होता है इसके अंदर पेयर्स में जोड़ा, ठीक है ना। ये जो जोड़ा होता है इसमें क्या होता है, एक तरफ मेल, एक तो मेल के लिए होता है ये, मतलब दो मेल एक तरफ, दूसरी तरफ भी दो मेल, ठीक है ना, दो दो होते हैं ये, ठीक है ना, टू टू ऐसे समझ जाइए, ठीक। इसी तरीके से फीमेल का होता है टू टू, दो महिला दो महिला, ऐसे होता है ये ध्यान रखना है। एक होता है मिक्स्ड, मिश्रित युगल, इसमें ये एक ही होता है। इसमें क्या होता है, एक साइड में मेल फीमेल और दूसरी साइड में भी मेल फीमेल, ऐसे। अब यदि कोई ऐसा सिस्टम बैठ जाए, ठीक है ना, ऐसा सिस्टम बैठ जाए कि ये जो पेयर्स वाली है और ये मिक्स्ड पेयर जो है इसमें कोई भारतीय आ जाए, जैसे सानिया मिर्जा ये आ जाए, अब वो चाहे हारे चाहे वो जीते, उस क्वेश्चन के आने की उम्मीद होती है, ठीक है ना। मैंने कहा उम्मीद होती है, ध्यान रखना, ठीक है। जनरली इन इनमें से क्वेश्चन नहीं आते, इनमें से क्वेश्चन आने के चांस होते हैं तीन या चार परसेंट, तीन या चार परसेंट, इससे ज्यादा चांस नहीं होता।
समझ में आई मेरी बात सारी? अब आपको अपने हिसाब से देखना है कि ये तीन या चार परसेंट के पीछे आपने पढ़ना है या नहीं पढ़ना, लेकिन मैं नहीं पढ़ाऊंगा। समझ में आ गई बात सारी? हाँ, यदि कोई भारतीय आ गया तब इंपॉर्टेंट होगा ये, फिर उसकी, उसका लेवल बढ़ जाएगा, चाहे वो हारे चाहे जीते। जीत गया तो, तो आना ही आना है, तो, तो दिक्कत ही नहीं है, लेकिन हार गया तो भी आना है, ये ध्यान रखना। मैं वापस रिपीट कर दूं, इनमें से क्वेश्चन आने के तीन या चार परसेंट चांस होते हैं। जो बच गए परसेंटेज उनमें आता है ये दोनों। अब इन दोनों में भी मजेदार बात है, इन दोनों में ही मजेदार बात यह है कि इसमें सबसे ज्यादा ये आता है, मेन प्रोमिनेंट मेल मेल का होता है, उसके नंबर पर उसके दूसरी बार फिर महिला आती है। बस बेटा ये पढ़ने के तरीके में जो मैंने अभी आपको एक बा, ये बात बताई है ना, ये हर किसी सब्जेक्ट में लागू करनी है। मैं जीके की बात नहीं कर रहा, हर सब्जेक्ट में, रीजनिंग में भी लागू करनी है, इंग्लिश में भी लागू करनी है। ये आपको छंटनी करनी है। इसके लिए आप किसी विद्वान की, टीचर की सहायता लीजिए, ये आपको नहीं पता है तो ये आपकी कामयाबी तय करेंगे। क्योंकि टेनिस में केवल एक यही टूर्नामेंट तो है नहीं, इतना तो जानते ही हो, हर दिन टूर्नामेंट होते हैं। ये नहीं है तो फुटबॉल का आ जाएगा, फुटबॉल नहीं तो क्रिकेट तैयार है। तो हमें ये तय तो करना पड़ेगा ना कि यार मेरे काम की चीज कौन सी है, मैं किसको ज्यादा तवज्जो दूं। सारों को तो मैं दे ही नहीं सकता, पॉसिबल ही नहीं है पहली बात तो। और यदि कर भी लिया तो भूल जाओगे। क्लियर है ये चीजें? इतना करेंगे तो भी इसमें भी ऊपर नीचे होगा हमारा, और इतना सारा कर लेंगे तो, तो तय है। जैसे आप अक्सर देखते हो अन्य यूट्यूब चैनल पर ये सारा करवा दिया जाता है आपको, सारा पीडीएफ ले लेना, ये लेना, ये ला, ऐसे ऐसे लिख ले और वो कर ले, कर दिया जाता है। उनका अपना तरीका है, मैं ये नहीं कह रहा, लेकिन उस तरीके से यदि आप करते हो तो फिर सारा पढ़िए आप, फिर करना पड़ेगा। फिर आप तीन चार परसेंट को भी उतना ही तवज्जो दे रहे हो जितनी तवज्जो आप 95 वाले को दे रहे हो। तो मुझे ऐसा लगता है, जितना मेरा अनुभव है, ये रास्ता गलत होता है। अब कोई कामयाब हो जाता है, बन जाता है, वो उसकी समस्या है। मैंने ऐसे अपवाद भी नहीं देखे, मेरा जितना अनुभव रहा है मैंने अपवाद नहीं देखे। जब से मैंने ये कंपटीशन की लाइन में आया हूं मैंने ऐसा नहीं देखा। आप देखिए मैंने आपको क्या कहा है, इसी तरीके से तैयार करना है हर सब्जेक्ट को।
क्योंकि मैं इतना जरूर जानता हूं, आप मैथ पढ़ते हो, रीजनिंग पढ़ते हो, इंग्लिश पढ़ते हो, चाहे हिंदी आपके सिलेबस में है, तो आपको कोई भी विद्वान जब पढ़ाते हैं ये तो जरूर बताते हैं कि यार इनमें से आता है, और वो नहीं भी बताते हैं तो भी आपको ये जरूर पता होता है इसमें से एक क्वेश्चन आता ही आता है। होता है ना ये चीजें, भाई ये तो आएगा ही आएगा यार, इसमें तो कंफर्म ही होता है। मैथ की प्रश्नावली में से अभी मैं आपसे पूछूं कि यार कौन सी प्रश्नावली में क्वेश्चन आना 99% तय है, तो आप कहोगे सर इसमें से आता है, आप बता दो। अब उसको पकड़ लो और उसको जाने मत दो कि आ जा क्वेश्चन, वो फिर आपका क्वेश्चन इधर से उधर नहीं होना चाहिए, चाहे कितना ही टफ आ जाए। ये तैयारी करते हैं, ऐसे तैयारी करने का तरीका होता है, और सारा नहीं पढ़ सकते, सारा नहीं पढ़ सकते, सिंपल सी बात। क्लियर होगी बात सारी? इसलिए मैंने आपको ये सारा सिस्टम बताया। सबसे ज्यादा पूछा जाता है ये, दूसरे नंबर पर ये, और इनमें से 4 या 5%, 3 या 4% इतना रेशियो होता है। ये प्रोमिनेंट तब होता है जब भारतीय शामिल हो जाए। मैं विद रीजन बता रहा हूं आपको, ये प्रोमिनेंट कब होगा, ये तब होता है ये, ठीक है। चलिए जी आइए अब स्टार्ट करते हैं अपने। सबसे पहले आ जाइए पुरुष एकल, मेल सिंगल, पुरुष एकल। अब इसमें आपको ये ध्यान रखना है विजेता, विजेता ध्यान रखना, ठीक है। कौन है ऑस्ट्रेलिया ओपन टेनिस टूर्नामेंट में? नोवाक जोकोविच। कहां के है ये? सर्बिया के है ये। देश याद रखोगे हमेशा, ठीक है ना, नोवाक जोकोविच। और अब देखिए एक पैटर्न और है इस पे, वो पैटर्न ये है कि नोवाक जोकोविच ने ऑस्ट्रेलियाई ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 का पुरुष एकल खिताब निम्न में से किसे हराकर जीता? ये दूसरा पैटर्न है इसका। ये ज्यादा टाइम नहीं हुआ है, 4-5 साल के अंदर ऐसे क्वेश्चन आने लगे हैं, तो आपको ये उपविजेता रनर अप का भी ध्यान रखना पड़ेगा। तो ये जो है ये है स्टेफानोस, स्टेफानोस है, मैं यहां लिख रहा हूं, समझ जाओगे आप मेरे हिसाब से। बस इतना सही नाम याद रखो, वैसे बहुत लंबा नाम है। ग्रीस के हैं ये, वैसे दुबई में रहते हैं ये, लेकिन ये रहना करना कुछ नहीं, ग्रीस याद रखो।
इनके नाम ऐसे ही होते हैं। अब आप सोचो कोई युगल वगैरह आ गए तो क्या करोगे, इतना ही समझ जाइए, सिंपल सी बात। अपने तैयारी करने के तरीके को बदलना है और कुछ नहीं है। और बोलने वाले तो भाई देखो बोलेंगे, हो सकता है मेरी बात भी आप मत मानो तो वो कोई ऐसा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन मेरा ये मानना है कि दस परसेंट बच्चे इस बात को समझते हैं, नब्बे तो नहीं समझते। आप भी सोच रहे हो कि दिमाग में आता है कि ऐसे ही कर रहा है, तो बिल्कुल सोच सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। आज़ाद हो आप, भारत आज़ाद हो चुका है नाइनटीन फोर्टी सेवन, स्वतंत्रता का अधिकार है। लेकिन इतना मुझे विश्वास है दस परसेंट बच्चे उसको फॉलो जरूर करें, दस परसेंट वो उस विश्वास को जरूर कायम रखें। और कामयाबी का रेशियो भी दस परसेंट ही होता है। ये एक और मज़ेदार बात है। दूसरी, सारे थोड़ी कामयाब होते हैं। तो इधर आ जाइए, अब हम बात करेंगे इसके अंदर फ्रेंच ओपन में। फ्रेंच ओपन में कौन है, आ जाइए। ये भी है नोवाक जोकोविच, सर्बिया के हैं ये, नोवाक जोकोविच है। और कैस्पर रूड ये उपविजेता रहे हैं, कैस्पर रूड ये नॉर्वे के हैं, कैस्पर रूड नॉर्वे के हैं ये। इधर आ जाइए, कार्लोस अल्कारेज, कार्लोस अल्कारेज, ये जो कार्लोस अल्कारेज है ये कहाँ के हैं? स्पेन के हैं ये, ये स्पेन के हैं। आपको यहाँ थोड़ा सा ध्यान देना है। देखो ग्रैंड स्लेम, ये इनका दूसरा ग्रैंड स्लेम है, ठीक है, और पहला विंबलडन है, समझ जाओगे। ग्रैंड स्लेम तो चारों ही यही है, मैंने कहा दूसरा, तो एक तो इन्होंने ये जीत लिया, एक और जीत लिया होगा, उस पर जाने की आवश्यकता नहीं है आपको। तो दो तो ग्रैंड स्लेम हो गए और पहला क्या हो गया, विंबलडन हो गया। ये ध्यान रखना, ये जो नए खिलाड़ी है ना, इन पे ऐसे क्वेश्चन बनता है। पुराने वाले पे तो यदि उसने कोई रिकॉर्ड बनाया है तो वो आपके अखबारों में पूरा आ जाएगा, आ जाए तो कर देना, नहीं तो ज्यादा तंग मत करना उसको। तो इसमें नीचे लिख दीजिए दूसरा ग्रैंड स्लैम और पहला विंबलडन, दूसरा ग्रैंड स्लैम और पहला विंबलडन। चलें आइए, और इसके जो उपविजेता रहे ये नोवाक जोकोविच। आप देखिए हार गया ये, लेकिन आप देखिए बेटा, आप तो पता नहीं इन चीजों को देखते हो नहीं देखते, मुझे नहीं पता। क्या बोलता है, आपका प्रदर्शन बड़ा अद्भुत था, मैं देखकर अचंभित हो गया। जिससे हारा है उसको कह रहा है ये, आपका प्रदर्शन बड़ा अद्भुत था, मैं देखकर अचंभित रह गया। अपने क्या कहते हैं, अरे कुछ नहीं, वो थोड़ा सा हो गया था। सीखना नहीं है उससे कुछ भी भाई, वो जीत गया, कुछ ना कुछ तो अपने में से ज्यादा है तभी तो जीता है। अरे वो बात पकड़ो, क्या पता आगे वाले मैच में काम आ जाए। नहीं, अरे वो थोड़ा सा तबीयत से ठीक नहीं थी इसलिए हो गया, कोई बात नहीं, हो जाता है कहीं, ऐसे नहीं होता। अपने अपने बोलेंगे ये लोग, तभी अपने यहाँ है, तभी अपने यहाँ है। हम यहाँ भटकते रहते हैं, इसी कारण भटकते रहते हैं क्योंकि हम स्वीकार नहीं करते दूसरे को, स्वीकार नहीं करते बिल्कुल। तो ये है सर्बिया के। चलें आइए, अब आ जाइए, अब हम बात करेंगे महिला एकल की। यूएस ओपन तो होगा ना, ये तो अक्टूबर नवंबर के आसपास होता है, ठीक है ना, होगा। मैंने कहा साल में होते हैं, लास्ट में, अभी तो विंबलडन हुआ है, वो होगा। तब आपको करना क्या है, अब चलो ये भी बात कर लेते हैं। होगा तो करना क्या है, एक मैदान का नाम लिखना है और यही काम करने हैं, और बाई चांस कोई भारतीय आ जाए उसको पकड़ लेना है। इतनी ड्यूटी है बस, और कुछ नहीं। और कुछ भी करते जाओ, जो मर्जी है वो करो। आइए विजेता महिला एकल, ऑस्ट्रेलियाई में जो है ये विजेता है आर्यना, अजीब सा नाम है भाई ये आर्यना, मैं तो कहता हूं इतने से ही कर लो, फिर भी लिखा देता हूं, सबालेंका, ऐसा सा नाम है, पूरा लिखूंगा तो उधर नहीं आएगा। सबालेंका आ गया होगा किसी न किसी पेपर में। ये भी, ये बेलारूस की है, ये बेलारूस की।
और जो रनर अप है, उपविजेता, ये है एलेना राइबाकिना। एलेना राइबाकिना, ये कजाकिस्तान की है। और जो आप फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट देख रहे हो, इसमें है ईगा नाटालिया। नाम देखो, घबराना मत आप, ईगा नटालिया, ईगा को नटालिया, ये पोलैंड की है। पोलैंड नाम सुना है क्या, किसी ने बताया हो कभी? कोई व्यक्ति चलते चलते बता गया हो, अरे वो बता दे, वो इसे तो सबको ही पता था, इसमें क्या बड़ी बात है। लिखिए कैरोलिना मुचोवा, कैरोलिना मुचोवा, ये चेक गणराज्य की है, चेक गणराज्य की है। और इधर आ जाइए, ये मार्केटा वोंड्रोसोवा, मार्केटा वोंड्रोसोवा, ये चेक गणराज्य की है। देखो इसको भी काफी हाईलाइट किया गया। देखो इसका ये जो है ये पहला ग्रैंड स्लेम है, मतलब पहली बार जीती है ये। सोचो कितनी खुशी होती है, आप भी तो प्री क्लियर कर लेते हो तो देखो उछलते फिरते हो। वैसे पहला ग्रैंड स्लेम है। ओन्स जेब्यूर उपविजेता है, ओन्स जेब्यूर, ये ट्यूनीशिया की है। नाम सुना है क्या कभी? ट्यूनीशिया, अरब क्रांति यहीं पर हुई थी। इसका जो नेशनल फ्लावर है ट्यूनिस, सॉरी ट्यूनिस तो राजधानी है, नेशनल फ्लावर जैस्मिन, चमेली, इसी कारण से उस क्रांति को चमेली क्रांति के नाम से भी जानते हैं। अब अक्टूबर नवंबर में यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट होगा, उसको अपने तरीके से आपके सामने डाटा पूरा आ गया है। अब आप यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट का वेट करें और जब वो आ जाए लिख लो, हो गया काम टेनिस का पूरा क्लियर। चलिए इतनी ही बात करेंगे।